फ्रेंड्स, आपका फिर से एक बार स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और दोस्तों फिर से हम आपके लिए बहुत अच्छी वीडियो लेके आए हैं जो कि है Redhat Linux8 के ऊपर। और दोस्तों हम इसमें जो है वो आपको बताने वाले हैं जी फाइल परमिशन क्या होती है। इसके ऊपर हमने पहले भी एक वीडियो बनाई है, तो आज हम इसका पार्ट टू बना रहे हैं। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल जो है वो सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप अपने यूट्यूब पर जाएँ और यहाँ पर हमारा नाम सर्च करें Rohit space Shanu space networking. और दोस्तों हमारे चैनल को आप आज ही सब्सक्राइब करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आपके पास तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपने टॉपिक पर। तो दोस्तों जैसे कि हमने आपको बताया था जी भाई यहाँ पर जो है फाइल एंड Directory मतलब कि फोल्डर हम दोनों पर परमिशन लगा सकते हैं। लास्ट वीडियो में भी हमने आपको बताया था स्टार्टिंग में अगर डी लिखा होता है तो उसका मतलब Directory होता है, अगर हाइफन होता है तो उसका मतलब फाइल होता है जी, फाइल की परमिशन है। और एल का मतलब हमने आपको लिंक फाइल बताया था। इसी की तरह दोस्तों यहाँ पर जो ये आर लिखा हुआ है, आर का मतलब होता है रीड और डब्ल्यू का मतलब होता है राइट और एक्स का मतलब होता है एग्जीक्यूट, जो कि सेटअप फाइलें होती हैं। और जहाँ पर कुछ नहीं होता ये साइन होता है आपका हाइफन का, इसका मतलब यहाँ पर डिनाई होता है। यू का मतलब यूजर, जी का मतलब ग्रुप, ओ का मतलब अदर और प्लस का मतलब गिव देना, परमिशन देना, और माइनस का मतलब टेक मतलब कि उससे किसी भी परमिशन को लेना। तो दोस्तों यहाँ पर हमने जो लास्ट वीडियो में आपसे बात की थी वो फाइल के ऊपर बात की थी जी हम फाइल के ऊपर किस तरीके से जो है वो परमिशन को दे सकते हैं और ले सकते हैं। तो दोस्तों आज फिर से हम यहाँ पर फाइल के ऊपर ही थोड़ी सी बात करेंगे। तो दोस्तों अगर आप कोई भी फाइल लिनक्स के अंदर बनाते हैं तो उसकी जो डिफ़ॉल्ट परमिशन होती है वो होती है जी स्टार्टिंग में ही आपका हाइफन का मतलब ये फाइल है, फिर आपके पास आर डब्ल्यू आर और आर। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ जी किस तरीके से जो है वो हमारी फाइल यहाँ पर बनती है। तो दोस्तों हम लिनक्स 8 के अंदर आ गए। यहाँ से अब दोस्तों एक्टिविटीज़ पर जाने के बाद यहाँ से हम अपने टर्मिनल को ओपन कर लेंगे। और दोस्तों मैं फ़ॉन्ट साइज़ को थोड़ा सा जो है वो इंक्रीज कर लेता हूँ ताकि जो है वो अच्छे से आपको यहाँ पर दिखाई दे। देखें दोस्तों तो यहाँ पर जो है वो फ़ॉन्ट साइज मैंने थोड़ा सा अपना बड़ा कर लिया है ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे। अब मैं दोस्तों यहाँ से सी डी स्पेस स्लैश के अंदर चलता हूँ और यहाँ पर एल एल करके देखता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों जो आपके ब्लू कलर में आपको सब दिखाई दे रहे हैं ना, ये सब यहाँ पर क्या है आपके डायरेक्टरीज हैं। देखो सबके आगे डी लिखा हुआ है। और दोस्तों कहीं कहीं पर देखो जैसे आपका इसके आगे ये देखो एल लगा लिखा हुआ है, तो दोस्तों ये जो ना वो एक लिंक फाइल है, ये एक फाइल है और ये बता रहा है ये जो फाइल है ना वो इसकी एक लिंक फाइल है जो कि यू एस आर के अंदर एस विन नाम की कोई जो है फाइल है, उसकी ये फाइल जो है वो क्या है, एक लिंक फाइल है। यहाँ पर देखो एल लिखा हुआ जो मैंने आपको यहाँ पर बताया था। तो दोस्तों अगर हमें यहाँ पर कोई भी अदर फाइल बनानी है तो उसके लिए हम कमांड यूज करते हैं टच स्पेस, और जैसे कि हमने फाइल का नाम दिया डब्ल्यू डब्ल्यू ई। अब देखें आप दोस्तों हमें एल एल करके देखता हूँ तो देखो दोस्तों यहाँ पर जो है वो मेरी डब्ल्यू डब्ल्यू नाम की जो है वो फाइल बन गई है। और दोस्तों इसके स्टार्टिंग में जैसे कि मैंने आपको बताया, देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, ये हाइफन का साइन है ये वाला जी भाई, ये जो है ना वो फाइल को दर्शाता है, फिर आपका आर डब्ल्यू और आर आर। तो इसी तरीके से दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जी आर डब्ल्यू आर आर जो है वो इसकी परमिशन है।
अब दोस्तों यहाँ पर जो दूसरे कॉलम में लिखा होता है जी भाई यहाँ पर ये इसका जो यूजर है वो इसका है और ये इस ग्रुप की जो है फाइल मेंबर है। कहने का मतलब है कि इस फाइल को जो बनाया है वो रूट यूजर ने बनाया है और जिसका ग्रुप है वो भी आपका रूट ही है। क्योंकि दोस्तों फाइल की जो परमिशन है वो आपकी तीन भागों में डिवाइड होती है, जैसे कि लास्ट वीडियो में हमने हमने आपको बताया था कि ये जो स्टार्टिंग की आपकी ये थ्री कॉलम्स होते हैं जिसमें आर डब्ल्यू और यहाँ पर हाइफन मतलब की परमिशन नहीं है, कोई भी एक्स की परमिशन फाइल को नहीं होती है, तो ये जो है वो आपकी यूजर की है। उसके बाद जो दोस्तों ये यहाँ पर आती है ये हमारी क्या है, ग्रुप की है, जैसे लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था। और दोस्तों यहाँ पर जो हमारे पास अब ये नेक्स्ट आती है ये हमारी किसकी है जी, अदर की है। तो कहने का मतलब ये है दोस्तों कि जिस यूजर ने इसको बनाया है, रूट ने बनाया है, वो इसको रीड भी कर सकता है, राइट भी कर सकता है। और ये जो फाइल है दोस्तों वो किसकी है जी, यहाँ पर आप देखा जाए तो इसका जो ग्रुप है वो भी रूट रूट ही है। तो दोस्तों रूट क्या कर सकता है, रूट जो है ना, जो ग्रुप है वो सिर्फ इसको रीड कर सकता है। कहने का मतलब ये है कि अगर कोई दूसरा यूजर, मतलब कि रूट तो इसका यूजर है जिसने इसको बनाया है, कोई दूसरा यूजर सोनू मोनू अगर वो जो है ग्रुप रूट ग्रुप का मेंबर है तो वो इस फाइल को क्या कर सकता है, ओनली रीड कर सकता है। और अदर पर भी क्या है दोस्तों, यहाँ पर रीड की ही परमिशन है, वो का मतलब अदर जी, अदर कोई बंदा ना तो कोई वो ये यूजर है ना वो इस ग्रुप से जो है वो बिलोंग करता है, तो वो बंदा भी क्या कर सकता है, ओनली इस फाइल को रीड कर सकता है, इसके अंदर कुछ भी एडिट नहीं कर सकता। तो चलो मैं आपको दिखाता हूँ। अभी मैं जो है ना रूट के अंदर ही हूँ और रूट इसका मालिक है, यूजर इसका जो है वो रूट है और रूट को दोनों ही राइट्स हैं आर डब्ल्यू के। तो अगर मेरे को यहाँ से जो है इसमें कुछ लिखना है तो मैं cat space dual greater than और फाइल का नाम दे दूंगा डब्ल्यू डब्ल्यू ई। मैंने एंटर किया, देखो नीचे दोस्तों मेरे पास लिखने का ऑप्शन आ गया, मैंने इसमें लिखा हेलो और यहाँ पर मैं कुछ भी लिख सकता हूँ। मैंने सेव किया कंट्रोल जेड से। अब दोस्तों देखो मैं इस फाइल को जो है वो अपना रीड करना चाहता हूँ, तो कैट स्पेस डब्ल्यू डब्ल्यू ई, तो यहाँ पर देखो दोस्तों मैं इस फाइल को रीड कर पा रहा हूँ, क्योंकि जो है मैं रूट से लॉगिन हूँ, यहाँ पर आपका यूजर नेम दिखा रहा है और मैं जो है वो उसका क्या हूँ, यूजर हूँ, और यूजर को दोनों ही परमिशन है रीड और राइट। अगर दोस्तों मैं किसी दूसरे यूजर से लॉगिन हो जाऊँ जो ना तो रूट यूजर हो ना ही रूट ग्रुप का मेंबर हो, तो वो किस में जाएगा, अदर में जाएगा। तो अदर को कौन सी परमिशन है, ओनली रीड की जी, वो इस फाइल को रीड कर सकता है, राइट नहीं कर सकता। तो चलो हम देखते हैं। तो यहाँ से दोस्तों हम चलते हैं ऑल कंट्रोल एफ थ्री में और हमने एक यूजर बनाया हुआ है टेस्ट वन के नाम से, हमने लॉगिन किया। तो देखो दोस्तों हम अपने जो है वो यहाँ पर यूजर के अंदर आ गए। अब आप देख सकते हो यहाँ पर ये यूजर का नाम है और जब हम यूजर से लॉगिन होते हैं तो यहाँ पर डॉलर का साइन आता है। दोस्तों मैं सी डी स्पेस स्लैश के अंदर जाता हूँ, देखो मैं स्लैश के अंदर आ गया, मैंने एल एल किया, देखो दोस्तों मैं यहाँ पर आ गया। अब दोस्तों मैं यहाँ से इस फाइल को जो है वो रीड कर सकता हूँ, कैट स्पेस डब्ल्यू डब्ल्यू ई मैंने एंटर किया। तो देखो दोस्तों मैं यहाँ से इस फाइल को क्या कर पा रहा हूँ, रीड कर पा रहा हूँ। लेकिन दोस्तों अगर मैं इस फाइल के अंदर जो है वो क्या करना चाहता हूँ, राइट करना चाहता हूँ, तो उसके लिए कमांड होती है cat space dual greater than और फाइल का नाम डब्ल्यू डब्ल्यू ई आप देख सकते हैं। और मैं कौन हूँ? टेस्ट वन जो है ना तो रूट यूजर है और ना रूट ग्रुप का वो मेंबर है, तो मैं अदर में हूँ, तो मेरे को अदर की जो परमिशन है वो ओनली किसकी परमिशन है? रीड रीड की। तो मैंने एंटर किया तो देखो दोस्तों यहाँ पर इसने मेरे को क्या बोला? परमिशन डिनाइड। कि भाई आप जो है वो इसको राइट नहीं कर सकते क्योंकि आपको जो है वो सिर्फ जो है रीड रीड की परमिशन है। अब यहाँ पर दोस्तों हमने करना क्या है जी, अगर हम इसकी परमिशन चेंज करना चाहते हैं तो हम परमिशन चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों परमिशन चेंज करने के जो है ना वो दो तरीके हैं। एक तो हमारा जो तरीका है वो है न्यूमेरिकल और एक है अल्फ़ाबेटिक। तो दोस्तों अल्फ़ाबेटिक जो है वो हमने पहली वीडियो में आपको बताया है, इस वीडियो में हम आपको न्यूमेरिक तरीका बताएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर जो आर है ना, आर का मतलब है रीड। तो दोस्तों आर को जो है वो हम फोर से भी जो है जानते हैं जी भाई ये हमारा क्या है, फोर है। इसी तरीके से जो दोस्तों हमारा ये डब्लू है, डब्लू का डब्लू को हम राइट कहते हैं और राइट को हम डब्लू से भी जानते हैं, या फिर हम इसकी वैल्यू होती है टू। इसी तरीके से दोस्तों जो एक्स है ना, एक्स का मतलब एग्जीक्यूट होता है, इसकी जो वैल्यू है ना वो वन होती है। तो दोस्तों देखा जाए तो यहाँ पर जो आर की आर is equal to आपका फोर होता है और आपका जो डब्लू is equal to हमारा क्या होता है, टू होता है, और एक्स is equal to हमारा कितना होता है दोस्तों, वन होता है। तो देखा जाए दोस्तों जी यहाँ पर जो है ये जो यूजर है, यूजर को आर की परमिशन है और डब्लू की परमिशन है। तो देखा जाए तो यहाँ पर जो है ना ये सिक्स हो गया, हम्म कितना हो गया ये सिक्स हो गया, क्योंकि इसकी वैल्यू फोर हो गई और इसकी वैल्यू कितनी हो गई, टू हो गई। तो दोस्तों यहाँ पर इसकी टोटल वैल्यू कितनी हो गई, सिक्स। ग्रुप पे ओनली रीड की परमिशन है, तो दोस्तों यहाँ पर ये कितना हो गया, ओनली फोर हो गया। इसी तरीके से अदर को ओनली किसकी परमिशन है, रीड की परमिशन है, तो आर का मतलब कितना होता है, फोर हो गया। तो दोस्तों हम इसे शॉर्ट में लिख सकते हैं, इस चीज़ को मैं लिख सकता हूँ सिक्स फोर फोर। आ, तो दोस्तों ये जो फर्स्ट वाला कॉम्बिनेशन है ये यूजर के लिए हो गया, और दोस्तों ये जो सेकंड वाला कॉम्बिनेशन है ये हमारा ग्रुप के लिए हो गया, और जो थर्ड वाला कॉम्बिनेशन है ये हमारा अदर के लिए हो गया। अब दोस्तों अगर इस फाइल के मैं अदर को रीड और राइट दोनों की परमिशन देना चाहता हूं तो मैं कैसे दूंगा? तो यहाँ पर यूजर की सेम रहेगी, ग्रुप की सेम रहेगी, मैं सिर्फ अदर में जो है वो राइट की परमिशन ऐड करना चाहता हूं। तो दोस्तों यहाँ पर हो जाएगा सिक्स फोर सिक्स, ये लास्ट वाला जो है वो सिक्स हो गया जो कि अदर को डिनोट कर रहा है। तो यहाँ पर कॉम्बिनेशन किसका हो गया, फोर प्लस टू का। हाँ, तो चलो देखते हैं किस तरीके से हम इसको कर सकते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ से जाते हैं अपना ग्राफिकल पे ऑल कंट्रोल एफ टू से। अब दोस्तों यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ जी भाई यहाँ पर जो है हमारी जो फाइल है इसको अदर पे रीड की परमिशन है, तो यहाँ पर चलो परमिशन चेंज करते हैं, हम लिखते हैं सी एच मोड स्पेस। अब हम दोस्तों हमारे पास यूजर को सिक्स की परमिशन है, ग्रुप को फोर की परमिशन है, और अदर पे हम सिक्स दे देते हैं। अदर पे अभी क्या है, फोर है, तो हम सिक्स दे देते हैं, स्पेस फाइल का नाम डब्ल्यू डब्ल्यू ई हमने एंटर किया। अब देखो एल एल करके और हमने ये कमांड चलाई थी यहाँ पर, है ना। तो यहाँ पर देखो दोस्तों जी अदर के लिए हमने सिक्स दिया, तो यहाँ पर देखो दोस्तों अदर पे आर डब्ल्यू आ गया। अब हम किसी भी यूजर से जाके, जो अदर यूजर है उससे जाके हम फाइल को रीड भी कर सकते हैं और राइट भी कर सकते हैं।
तो चलो कर चलते हैं दोस्तों ऑल कंट्रोल जो है F3 पे। अब यहाँ से दोस्तों हम यहाँ पर एल एल करते हैं और एंटर करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हम दोस्तों देखते हैं जी यहाँ पर जो है वो डब्ल्यू डब्ल्यू ई फ़ाइल आ गई है और यहाँ पर अदर पे अब हमें आर डब्ल्यू की परमिशन मिल गई है। तो दोस्तों अब हम इसे यहाँ पर cat space dual greater than और फाइल का नाम लिखते हैं और एंटर करते हैं। तो देखो दोस्तों पहले यहाँ पर डिनाई आ रहा था, अब हमें यहाँ पर लिखने के लिए जो है वो चीज़ें मिल चुकी है। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं W W W W W E, ठीक है, आ, हम लिख देते हैं यहाँ पर why we और दोस्तों कंट्रोल जेड से सेव कर देते हैं। अब दोस्तों मैं इस फाइल को यहाँ पर रीड करके देखता हूँ कैट स्पेस डब्ल्यू डब्ल्यू ई और देखो जो मैंने इसमें डेटा लिखा था वो यहाँ पर आ चुका है। तो इस तरीके से दोस्तों हम, हम जो है वो अपनी फाइलों की जो परमिशंस हैं उन्हें चेंज कर सकते हैं। अब चलो दोस्तों एक और बार चेंज करके देखते हैं। अब दोस्तों मैं यहाँ पर चाहता हूँ कि जो यूजर है उसको आर डब्ल्यू जाए, जो ग्रुप है उसको आर डब्ल्यू जाए और अदर से जो है वो सारी परमिशन हट जाए। जी अदर बंदा जो है वो ना तो इस फाइल को रीड कर सके ना राइट कर सके। तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर क्या कॉम्बिनेशन बनेगा, सी एच मोड स्पेस, तो यूजर का हो गया सिक्स मतलब फोर प्लस टू रीड और राइट, ग्रुप का भी हो गया सिक्स मतलब कि आर प्लस डब्ल्यू, ठीक है, चार दो छः, और दोस्तों अदर से सब कुछ हटाना है तो यहाँ पर जीरो लगा दो, स्पेस डब्ल्यू डब्ल्यू ई। अब देखो दोस्तों यहाँ पर, और हमने ये कमांड चलाई थी, अब देखो दोस्तों अदर से सारी चीज़ें हट चुकी हैं। तो दोस्तों अदर ना तो अब इस फाइल को रीड कर पाएगा ना राइट कर पाएगा। तो चलो देखते हैं अदर में जाके। तो यहाँ से दोस्तों हम ऑल कंट्रोल एफ थ्री करते हैं। अब यहाँ पर देख लेते हैं, देखो दोस्तों अदर के पास यहाँ से परमिशन हट गई है, यहाँ भी दिखा रहा है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर मैं चलाता हूँ कैट स्पेस फाइल का नाम डब्ल्यू डब्ल्यू ई, आप देख सकते हैं मैंने एंटर किया तो देखो दोस्तों परमिशन डिनाइड। जी भाई साहब आपके पास इसको चलाने की परमिशन नहीं है। अब एक बार राइट करके देख लेते हैं, cat space dual greater than और डब्ल्यू डब्ल्यू ई, एंटर, देखो दोस्तों परमिशन डिनाई। तो इस तरीके से जो है वो दोस्तों आप जो है वो अपना न्यूमेरिकल फॉर्म में भी जो है अपने फाइल की जो परमिशंस हैं उनको क्या कर सकते हैं दोस्तों, आप चेंज कर सकते हैं। अगर दोस्तों सबको सेम परमिशन देनी है तो सी एच मोड स्पेस आप यहाँ पर दे सकते हैं सिक्स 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 और जो है वो डब्ल्यू डब्ल्यू ई, देखो यहाँ पर तो तीनों में जो बराबर हो जाएगी R W R W R W, हाँ। तो इस तरीके से जो है वो दोस्तों हम क्या कर सकते हैं, अपनी जो परमिशन है उसको कम और ज़्यादा कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने सीखा कि किस तरीके से हम जो है वो अपनी फ़ाइल की जो परमिशंस हैं उनको चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों इससे पहले हमने फ़ाइल के ऊपर जो है वो एक वीडियो और बनाई हुई है, आप उस वीडियो को भी ज़रूर देखें और उस वीडियो में भी आपको बहुत कुछ सीखने के लिए मिलेगा, क्योंकि वहाँ पर हमने टोटल जो है वो आपका अल्फ़ाबेटिक तरीके से बताया हुआ है जी अल्फ़ाबेटिक तरीके से आप जो है वो किस तरीके से अपनी फ़ाइल की जो परमिशन है वो चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों हमारे चैनल को जो है वो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.